Friends, welcome back to my channel. दोस्तों, सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम सभी को बहुत ज़्यादा हो जाती है और मेन सर्दियों में हम ऐसा क्या यूज़ करें जिससे कि हमें प्रॉब्लम भी कम हो और अपने बाल भी काले बने रहे। तो ऐसे में बहुत ही अच्छी रेमेडी मैं आप सबके लिए लेकर आई हूँ। बस आपने हेयर वॉश करने से पाँच मिनट पहले ही यूज़ करनी है। उसके बाद इसका कमाल देखिएगा आप कितना अच्छा ये रिजल्ट दिखाएगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हम अपनी वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। और हाँ, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। न्यू है तो साथ में ही बेल आइकन भी दबाइए ताकि अगर मैं कोई भी वीडियो डालूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपने सबसे पहले लेना है कोई भी हर्बल शैम्पू जो भी आप यूज़ करते हो। मैं पतंजलि का ले रही हूँ केश कांति, जो कि मैं रेगुलर ये यूज़ करती हूँ, मैं इसी को ही प्रेफर करती हूँ। ये बहुत ही मेरे लिए अच्छा है, हमारे इससे बाल सिल्की स्मूथ हो जाते हैं। तो आपने इसकी ज़्यादा जितना यूज़ करते हैं, ये मैंने वन टीस्पून के अराउंड डाल लिया है। तो ज़्यादा नहीं, ओनली वन टीस्पून के अराउंड मैंने यहाँ पे अपना शैम्पू डाल लिया है। अब आपने इसमें अपना मेन इंग्रेडिएंट ऐड करना है जो कि है एलोवेरा जेल। मैं यहाँ पर ग्रीन लीफ का मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो प्लांट वाला भी यूज़ कर सकते हो, मगर अगर यह याद रखिएगा अगर प्लांट वाला यूज़ करोगे तो आप उसको ज़्यादा स्टोर नहीं कर सकते हो, उसको सिर्फ टू डेज ही यूज़ कर सकते हो। इसलिए यहाँ पर मैं मार्केट वाला यूज़ कर रही हूँ। अगर आप ये वाला यूज़ करोगे तो इसको सेवन डे तक स्टोर करके रख सकते हो। तो यहाँ पर आपने एलोवेरा जेल लेना है और ये आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा है, बेनिफिशियल है काफ़ी ज़्यादा। तो यहाँ पर मैंने वन टीस्पून के अराउंड एलोवेरा जेल ले लिया और अब इसमें आपने ऐड करना है हिबिस्कस यानी कि गुड़हल के पत्तों का पाउडर। आप इसको गुड़हल के पत्तों को सुखाकर भी इसका पाउडर बना सकते हो, नहीं तो मार्केट में आपको ऑनलाइन बहुत ही ईज़िली हिबिस्कस पाउडर मिल जाएगा। तो ये हमने डाल लेना है। ये बहुत ही कमाल की रेमेडी है, इससे आपके हेयर वॉश भी हो जाएंगे और इसका लगाने का तरीका भी मैं आपको बता देती हूँ। वैसे इंग्रेडिएंट तो बाकी है अपना। तो इसको आपने हेयर वॉश करने से पाँच मिनट पहले लगाना है और पाँच मिनट तक के लिए अपने बालों पर रहने दीजिए। और अब हमने इसमें अपना पील पाउडर, ये मैंने घर में ही ऑरेंज पील पाउडर बनाया था। तो इस समय सर्दियाँ चल रही हैं और ऑरेंज पील पाउडर को आप बना सकते हो बहुत ही ईजिली अपने घर पर ही। सिर्फ ऑरेंज जब आप खाते ही हो तो उसके छिलके वेस्ट फेंके ना, उसको डिस्कार्ड ना करें, बल्कि उसको आप स्टोर कर लीजिए और ध्यान रखिए उसको अलग-अलग करके रखिएगा। फिर उसको सुखा कर छाए में सुखाना है, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। उसको फिर सिंपली ग्राइंड कर लीजिए और ये भी आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो यहाँ पर मैंने one teaspoon orange peel powder डाल दिया है। अगर आपके पास आपको जल्दी बनाना है तो ऑरेंज पील पाउडर आपको ईजिली मार्केट से भी मिल जाएगा बहुत ही आराम से, नहीं तो अगर मार्केट से नहीं मिलता तो आप ऑनलाइन भी मंगवा सकते हो।
अब इसमें आपने डालना है चाय पत्ती का पाउडर। यहाँ पर मैंने थोड़ा सा ही चाय पत्ती का पाउडर डाला है। चाय पत्ती को आप नॉर्मल ग्राइंड कर लीजिए ग्राइंडर में, आपका चाय पत्ती का पाउडर रेडी है। और ये बहुत ही अच्छी रेमेडी हमारी बन करके तैयार है काले बालों के लिए। ये आपके बालों का लम, को लंबा करेगा, काला करेगा, घना करेगा और बहुत ही अच्छी तरह से वर्क करेगा। बस आपने ध्यान रखना है कि आपने हर्बल शैम्पू लेना है। जो भी आप शैम्पू यूज़ करते हो वो आपने लेना है। इसको अच्छी तरह से बस मिक्स कर दीजिए और आपकी ये रेमेडी तैयार है। सिंपली, सिंपल वे से आपने इसको वीकली टू टाइम्स यूज़ करना है और ये सर्दियों में आप हेयर वॉश करते ही हो। अगर आपके पास दो दिन के लिए टाइम ना हो, अगर आप टू टाइम यूज़ ना कर सकते हो, नहीं कर सकते हो वीकली इसमें इसको, तो आप हफ्ते में इसको एक बार यूज़ कीजिए और फिर देखिएगा इसका कमाल, क्या इसका परफेक्ट रिजल्ट आएगा। जस्ट ट्राई इट. एक बात मैं आपको ये भी बता दूं, इसमें जितने भी हमने इंग्रेडिएंट डाले हैं ये बहुत ही अच्छी तरह से आपके बालों पर वर्क करेगा। अभी डैंड्रफ की प्रॉब्लम हो रही है, झड़ने की प्रॉब्लम हो रही है, काफ़ी ज़्यादा आपके बाल टूट रहे हैं, सफ़ेद हो रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है आपको अपने बालों की थिकनेस की, काफ़ी पतले हैं आपके बाल, काफ़ी छोटे हैं, ये ऑल इन वन आपकी प्रॉब्लम को दूर करेगा। और फिर आप इसका कमाल देखिएगा कि कितना अच्छा ये वर्क करता है। और हाँ, मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेमेडी कैसे लगी। मिलती हूँ आपसे न्यू अच्छी और इफेक्टिव वीडियो के साथ। Till then take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.